हेलो फ्रेंड्स, बारिश का मौसम है, शाम का समय हो रहा था और फरमाइश आ गई चाय के साथ पकौड़े खाने की। मैं किचन में फटाफट से गई और पकौड़े की तैयारी करने लगी। मैंने डब्बा खोलकर देखा तो बेसन ही ख़त्म हो गया है। तो अब क्या किया जाए, बिना बेसन के पकौड़े कैसे बनाए जाए? तो दिमाग में एक आइडिया आया, क्यों न बिना बेसन के ही पकौड़े को बनाया जाए। तो मैं आज इस पकौड़े को बिना बेसन के ही बनाने वाली हूँ। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। मैं भी इस पकौड़े को पहली बार ही बना रही हूँ, लेकिन ये खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी लगा कि सभी ने दोबारा से बनाने की मांग की। तो चलिए इस टेस्टी पकौड़े को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल ले लिया है। उसमें मैंने थोड़ा सा कटा हुआ पत्ता गोभी डाला, थोड़ा सा प्याज डाल लिया है। बहुत ज़्यादा मैंने प्याज भी नहीं डाला है और बहुत ज़्यादा पत्ता गोभी भी नहीं डाला है। और अगर आपके घर में पत्ता गोभी नहीं हो तो सिर्फ प्याज डालकर भी इस पकौड़े को बना सकते हैं। साथ में मैंने यहाँ पर आधा चम्मच जीरा पाउडर डाला है और एक चम्मच हरी मिर्ची और लहसुन का पेस्ट डाला है। साथ में मैंने थोड़ा सा नमक डाल करके इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है ताकि सब्जियों को जो भी पानी छोड़ना होगा वो अच्छी तरह से छोड़ देगा। यहाँ पर इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने इनको अच्छे से मिक्स कर लिया है और देख सकते हैं सब्जियों ने पानी छोड़ दिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे आधा कप गेहूं का आटा। हाँ फ्रेंड्स, मैं आज इस पकौड़े को गेहूं के आटा से ही बनाने वाली हूँ। साथ में मैंने यहाँ पर दो चम्मच चावल का आटा ऐड कर लिया है ताकि ये पकौड़े एकदम कुरकुरे बन करके तैयार हो। एक बड़े चम्मच सूजी भी ऐड कर लेंगे। अगर आपके घर में चावल का आटा नहीं हो तो आप यहाँ पर तीन चम्मच सूजी ही ऐड कर लीजिएगा। साथ में थोड़े से चिली फ्लेक्स ऐड कर लेंगे। तीखेपन के लिए मैं यहाँ पर लाल मिर्च का यूज नहीं कर रही हूँ। आप आप चाहें तो इसमें लाल मिर्च का यूज भी कर सकते हैं तीखेपन के लिए। साथ में मैं यहाँ पर अजवाइन का फ्लेवर देने के लिए थोड़े से अजवाइन के पत्ते डाल रही हूँ। अगर आपके यहाँ पर अजवाइन के पत्ते नहीं हो तो इसमें आप आधा चम्मच जितना अजवाइन ही ऐड कर लीजिएगा, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आ जाएगा। साथ में यहाँ पर दो से तीन चम्मच जितना दही डाल रही हूँ और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। इसमें अभी पानी नहीं डालूँगी, पहले इनको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और ज़रूरत लगेगी तो फिर मैं इसमें पानी भी ऐड करूँगी। इस पकौड़े में अच्छा सा कलर आ जाए उसके लिए थोड़ा सा हल्दी का पाउडर ऐड कर लेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इस मिश्रण को हमें बहुत ज़्यादा एकदम पतला नहीं करना है, थोड़ा सा थिक ही रखना है इसे। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी, इसी तरह की कंसिस्टेंसी हमें रखनी है और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे दो तीन मिनट ताकि ये हल्का सा फ्लफी सा हो सके। इनको हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है, ये एकदम फ्लफी सा हो चुका है, कलर भी हल्का सा लाइट हो चुका है इसका।
मिश्रण को हमने अच्छी तरह से फेंट लिया है। अब इसको ऊपर से कवर कर लेंगे और लगभग तीन से चार मिनट इसको रेस्ट पर छोड़ देंगे ताकि इसमें हमने जो सूजी और चावल का आटा ऐड किया है वो अच्छे से फूल सके। कुछ देर इसे रेस्ट करते हुए हो चुका है। अब ये पकौड़े हमारे फूले फूले से बन कर के तैयार हो, उसके लिए यहाँ पर एक चुटकी जितना बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। आप अगर नहीं खाना पसंद करते हो बेकिंग सोडा तो बिना बेकिंग सोडा के भी इस पकौड़े को बना सकते हैं। बेकिंग सोडा डालने के बाद फिर से मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन हम लेते जाएंगे और गरम ऑयल में डालते जाएंगे। ऑयल को मैंने पहले ही गरम होने के लिए रख लिया था। ऑयल अच्छी तरह से गरम हो चुकी है। इसमें एक एक करके पकौड़े को डालते जाएंगे। एक बार में जितना पकौड़ा आ पाएगा उतना डाल लेंगे। अब पकौड़े डालते समय गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे और जब सारे पकौड़े को ऑयल में डाल लेंगे तब गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे और इस पकौड़े को लो टू मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पर इसे नहीं फ्राई करेंगे, नहीं तो ये ऊपर से ज़्यादा डार्क हो जाएगा और अंदर में कच्चा ही रह जाएगा। अब पकौड़े डाल लेने के बाद इसको एक तरफ हल्का सा सिकने देंगे। जब एक तरफ से हल्का सा सिक जाएगा तब इसे पलट लेंगे और सारे पकौड़े को हम पलटते जाएंगे और इसको दूसरी तरफ भी सेकने देंगे। जब सारे पकौड़े अच्छी तरह से चारों ओर से सिक जाएगा तब हम इसे कढ़ाई से बाहर निकालेंगे। पकौड़े को बीच-बीच में हम इस तरह से चलाते रहेंगे ताकि पकौड़े चारों ओर से अच्छी तरह से सिक सके। आप देख सकते हैं पकौड़े फूल करके कितने बड़े हो गए हैं। इसे सीखने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, बहुत ही कम समय, बहुत कम मेहनत और कम सामग्री में ये बन करके तैयार हो जाती है। इसे बनाने में केवल घर के सामानों का ही यूज किया जाता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे सीखते हुए कुछ देर हो चुका है और आप देख सकते हैं हमारे पकौड़े सीख करके तैयार हो चुके हैं। इसे हम बाहर निकाल लेते हैं और बचे हुए मिश्रण से और पकौड़े बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारा दूसरे बैच का पकौड़ा भी सीख करके तैयार हो चुका है। इसमें भी बहुत ही अच्छा सा प्यारा सा कलर आ चुका है। इसे बाहर निकाल लेते हैं। और फ्रेंड्स, ये पकौड़ा खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं होता है और आप खाएंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपने इसको बिना बेसन के बनाया है। खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी लगता है कि आप इसको एक बार बनाएंगे तो बार-बार बना करके खाना चाहेंगे। मैं एक पकौड़े को आपको तोड़ करके दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कितना फूला फूला और एकदम जालीदार सा बन करके तैयार हो चुका है। तो आप इसे टमाटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर मेरी तरह आप इसे शाम के चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर यदि नए हों तो चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं इसी तरह की नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय। Thanks for watching.